Hello friends, Winners Education Point में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि हमने कल भी इस इस बारे में वीडियो बनाया था कि अब M P P S C का क्या होगा। कल कई सारे सवालों के जवाब मैं आपको नहीं दे पाई थी, लेकिन आपको अब मैं इस इसकी पूरी डिटेल बताती हूँ कि अब क्या होगा और कब कैसे कौन कौन से फॉर्म भरे जाएंगे, कौन कौन से फॉर्म नहीं भरे जाएंगे और पूरी भर्ती प्रक्रिया पर स्टे का क्या मतलब है। साल बीस बीस के नियम दो हज़ार उन्नीस की परीक्षा में लागू नहीं कर सकती हाई कोर्ट। राज्य सेवा परीक्षा दो हज़ार उन्नीस के रिजल्ट पर हाई कोर्ट ने M P P S C सरकार और पिछड़ा वर्ग आयोग से जवाब मांगा है। पूरी खबर जानते हैं दोस्तों, वीडियो के शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और जल्दी जल्दी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि हम आपको इससे जुड़े हुए सारे अपडेट बता सकें और जल्दी जल्दी इस वीडियो को सारे फ्रेंड सर्कल में आप शेयर कर दीजिए। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग M P P S C की राज्य सेवा परीक्षा दो हज़ार उन्नीस की प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम पर हाई कोर्ट ने आयोग के साथ ही सरकार और राष्ट्रीय व राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग से भी जवाब तलब किया है। पी एस सी द्वारा नए आरक्षण नियम पुरानी परीक्षा में लागू करने पर कोर्ट ने आपत्ति जताते हुए चार फरवरी तक जवाब पेश करने को कहा है। दोस्तों याद रखिएगा, अभी इन्होंने सिर्फ जवाब पेश करने को कहा है, ना कि अभी कोई भी फाइनल वर्डिक्ट दिया है। चार फरवरी को भी आप यह मानकर चलिए कि कोई फाइनल डिसीजन नहीं आएगा, क्योंकि अभी तो जो है कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है, बाद में इसका रिजल्ट आएगा तो वो उसके ऊपर डिपेंड करेगा। पी एस सी द्वारा नए आरक्षण नियम पुरानी पद्धति पुरानी परीक्षा में लागू करने के लिए जवाब मांगा है। साथ ही आरक्षित वर्ग के परीक्षार्थियों को अंतरिम राहत देने का निर्णय भी चार फरवरी को ही सुनाया जाएगा। आरक्षित वर्ग के जो परीक्षार्थी हैं उनका अंतिम निर्णय, अंतरिम राहत देने का निर्णय भी चार फरवरी को सुनाया जाएगा। इसके तहत क्या होगा दोस्तों, इसके तहत जो इसके तहत हाई कोर्ट ने टिप्पणी की है कि वर्ष बीस बीस के नियम को दो हज़ार उन्नीस की परीक्षा में लागू नहीं कर सकते हैं। राज्य सेवा परीक्षा दो हज़ार उन्नीस की प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम जारी होने के बाद आरक्षित वर्ग के परीक्षार्थियों और सामाजिक संगठनों ने हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की थी। गुरुवार सेवा नियम सॉरी गुरुवार को अदालत ने सुनवाई करते हुए कहा है कि सिविल सेवा परीक्षा नियम दो हज़ार पंद्रह को भूतलक्षी प्रभाव से लागू नहीं किया जा सकता, यानी आरक्षित वर्ग के प्रतिभागी ने जिस श्रेणी से परीक्षा दी उसका चयन सिर्फ उसी श्रेणी तक सीमित नहीं रख सकते। मेरिट के आधार पर उसे सामान्य सीटों पर भी चयनित किया जाना चाहिए। कोर्ट ने इस बात पर भी आपत्ति ली है कि दो हज़ार उन्नीस की भर्ती परीक्षा में वर्ष बीस बीस में बनाए गए नियम कैसे लागू की कर दिए गए हैं। उक्त नियम बनाने पर सरकार और उन्हें लागू करने पर पी एस सी से एक सप्ताह में जवाब पेश करने को कहा है।
आरक्षण की वैधता के संबंध में कोर्ट ने जो है राष्ट्रीय व राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग से भी जवाब तलब किया है। इस मामले को डीवी स्टार ने उनतीस दिसंबर बीस बीस के अंक में S C, S T, O B C के परीक्षार्थियों के लिए सामान्य सीटों पर आरक्षण नहीं शीर्षक के साथ प्रकाशित किया था। खबर को आधार बनाकर कोर्ट में याचिकाएं लगाई। पीएससी के परिणाम की संवैधानिकता को भी जो है चुनौती दी गई है और इन सभी चुन इन सभी जो याचिकाएं हैं इन पर एक साथ सुनवाई होगी चार फरवरी को। इसी दिन आरक्षित वर्ग के उम्मीदवारों को मुख्य परीक्षा में शामिल करने की अंतरिम राहत पर भी सुनवाई होगी। तो अभी आप लोग चार फरवरी तक इंतजार कर सकते हैं। उल्लेखनीय है कि आरक्षण के नियम आरक्षण के नियमों के कारण एक से पाँच नंबर कम होने के फेर में आरक्षित वर्ग के सैकड़ों उम्मीदवार मुख्य परीक्षा की दौड़ से बाहर हो गए थे। अब सवाल यह है कि रिजल्ट में एक सौ तेरह फीसदी आरक्षण लागू कैसे कर दिया आयोग ने। चीफ जस्टिस मोहम्मद रफ़ीक और जस्टिस विजय कुमार शुक्ला की डिवीजन बेंच में सुनवाई के दौरान अधिवक्ता रामेश्वर सिंह ठाकुर ने एमपीपीएससी द्वारा लागू किए गए नियमों पर सप्रमाण आपत्ति लगाई, जिस पर कोर्ट ने पीएससी के अधिवक्ता प्रशांत सिंह और शासन की तरफ से पैरवी कर रहे deputy advocate general Swapnil Ganguly को जवाब दाखिल करने के निर्देश दिए। ठाकुर ने बताया कि आरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की धारा चार चार की संवैधानिकता सहित संशोधित परीक्षा नियम दो हज़ार पंद्रह और राज्य सेवा परीक्षा दो हज़ार उन्नीस की प्रारंभिक परीक्षा के इक्कीस दिसंबर बीस बीस को घोषित परिणाम की संवैधानिकता को चुनौती देने वाली सभी याचिकाओं पर सुनवाई होना है। रिजल्ट में एक सौ तेरह परसेंट किस आधार पर दिया था, जिसमें चालीस परसेंट सामान्य को, सत्ताईस परसेंट ओबीसी को, सोलह परसेंट एससी को, बीस परसेंट एसटी को और दस परसेंट ईडब्ल्यूएस को आरक्षण लागू कर दिया है। ठाकुर के अनुसार कोर्ट ने माना कि पीएससी ने प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट बनाते समय संशोधित नियमों को अवैधानिक रूप से लागू किया है। अनारक्षित और ओबीसी के समान कट ऑफ नंबर को वैधानिक नहीं माना जा सकता। ठाकुर ने कहा, पीएससी के मनमाने नियमों के कारण आरक्षित वर्ग के आरक्षित वर्ग अर्थात जिनको आरक्षण प्राप्त है के पैंतालीस हजार परीक्षार्थियों के भविष्य से खिलवाड़ हुआ है। प्रारंभिक एवं मुख्य परीक्षा में आरक्षण का लाभ नहीं देने आरक्षण का लाभ नहीं देने को पूर्णतः असंवैधानिक माना है। आरक्षण का लाभ अंतिम चयन के समय देने संबंधी नियम को भी कोर्ट ने असंवैधानिक बताया है। लोक सेवा आरक्षण नियम उन्नीस सौ चौरानवे की धारा चार की उपधारा चार की संवैधानिकता पर भी सवाल उठाए गए हैं। उसे संविधान के अनुच्छेद चौदह, पंद्रह और सोलह के तहत असंगत बताया है। ठाकुर के अनुसार उक्त याचिकाएं अपाक्ष संगठन, एससी, एसटी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के परीक्षार्थियों ने दायर की हैं। अधिवक्ता नमन नागरथ और विनय विनायक शाह ने इस पर पैरवी की है। अब इसमें मांग क्या है?
मांग यह की गई है कि अंतरिम फैसला आने तक मुख्य परीक्षा के फॉर्म नहीं भरे जाएं। हाईकोर्ट द्वारा चार फरवरी को दिए जाने वाले संभावित अंतरिम फैसले का असर सैकड़ों प्रतिभागियों पर होने की संभावना है, यानी कुछ नंबरों के कारण मुख्य परीक्षा से बाहर होने वाले आरक्षित वर्ग के परीक्षार्थी चयनित हो सकते हैं। इसी तरह सामान्य वर्ग के कई परीक्षार्थियों का चयन भी निरस्त हो सकता है। और परीक्षार्थियों ने मांग की है कि कोर्ट का अंतरिम फैसला आने तक पी एस सी को मुख्य परीक्षा के फॉर्म भरने की प्रक्रिया पर भी रोक लगा देनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि रिवाइज्ड जो है रिवाइज हो रिजल्ट और उसमें जो S C S T O B C वर्ग के कई सारे अभ्यर्थी जो एक दो नंबर से पीछे रह गए थे उनका सिलेक्शन हो जाए और कई सारे विद्यार्थी जो बॉर्डर पर थे जैसे जनरल कैटेगरी के, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के, तो वह सिलेक्शन से पीछे हो जाए, सिलेक्शन उनका निरस्त हो जाए, क्योंकि वे जो प्रतिभागी बाहर हो जाएंगे उनकी मेहनत बेकार जाएगी, जिन्हें मौका मिलेगा वो फॉर्म नहीं भर पाएंगे। पी एस सी ने मार्च में मुख्य परीक्षा लेने का निर्णय लिया है, जिसे भी आगे बढ़ाना चाहिए ताकि नए विद्यार्थियों को परीक्षा की तैयारी का मौका मिल सके। यह सब यह सारी मांगें की हैं दोस्तों जो है अभ्यर्थी और विभिन्न संगठनों ने, और यह था पूरा मामला। अब इसके तहत आपको करना ही अब इसके तहत चार फरवरी को इन सभी आरक्षित वर्ग के मुद्दों पर फैसला आ जाएगा, तो आप चार फरवरी तक इंतजार कर सकते हैं और इस मांग को भी आप तेज कर सकते हैं कि जब तक जो है अंतरिम रिजल्ट नहीं आ जाता, अंतिम निर्णय नहीं आ जाता कोर्ट का, तब तक तब तक कि पी एस सी के जो फॉर्म भरे जा रहे हैं उस पर स्टे लगाया जा सकता है। इसमें कोई भी बड़ी बात नहीं है, आयोग चाहे तो ऐसा कर सकता है, क्योंकि अगर रिवाइज रिजल्ट होता है तो कई सारे विद्यार्थी जो सिलेक्ट होंगे बाद में वह फॉर्म कैसे भरेंगे और जो लोग बॉर्डर से बाहर हो जाएंगे उनके फॉर्म भरे जाएंगे तो फिर कैसे होगा। तो इन सभी सवालों के जवाब हो सकता है कि जिन लोगों ने अभी मुख्य परीक्षा के फॉर्म भर दिए हैं उनमें से भी कई अभ्यर्थियों सिलेक्शन से बाहर हो जाएं और जिन लोगों ने अभी नहीं भर पाए हैं, एक दो नंबर से जो लोग पीछे हैं उनका भी सिलेक्शन हो जाए। तो स्थिति यह बनी हुई है, लेकिन आप लोग अपनी तैयारी सतत जारी कर सकते हैं और इसी तरीके के अन्य अपडेट भी विनर्स एजुकेशन पॉइंट की तरफ से आपके लिए हमेशा समय पर प्रदान होते रहेंगे। तो चैनल को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए और अधिक से अधिक लोगों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि जो है कई सारे जो पैंतालीस हज़ार स्टूडेंट्स इस समय इस एमपीपीएससी परीक्षा के मुख्य परीक्षा की दौड़ से बाहर हो चुके हैं उन सभी के साथ जस्टिस हो। तो इस वीडियो को अधिक से अधिक आप प्रसारित कीजिए ताकि कई सारे स्टूडेंट्स जो भी डिप्रेस हैं या तैयारी छोड़ चुके हैं या तैयारी कर रहे हैं और कन्फ्यूजन में हैं, डिलेमा में हैं, तो उनको एक सही दिशा निर्देश मिले कि चार फरवरी को सभी याचिकाओं का अंतिम रिजल्ट आ जाएगा और इसमें अंतिम फैसला आ जाएगा। अंतिम दोस्तों अंतिम के पहले का फैसला होता है, इसमें जो है मुख्य परीक्षा से संबंधित कई सारे जो है आपके लिए जवाब मिल जाएंगे कि किन को फॉर्म भरना है, कैसे फॉर्म भरना है। तो दोस्तों thank you for watching, please like share and subscribe.